Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे pi industries के स्टॉक को। तो फ्रेंड, अगर मैं कंपनी की लिस्टिंग की बात करूं तब से अभी तक इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर को Multibegger रिटर्न जनरेट करके दिया है। अगर मैं पिछले फाइव ईयर की बात करूं तो फाइव ईयर में इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर को 346% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो फ्रेंड, अगर मैं पिछले वन ईयर की बात करूं तो वन ईयर में इस स्टॉक ने अप्रॉक्स नाइन परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर को दिया है। अगर मैं पिछले वन मंथ की बात करूं, वन मंथ में यह स्टॉक अपने हाई प्राइस से अप्रॉक्स एट परसेंट के डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, फिर करेंगे कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। फंडामेंटल में अगर हम कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो कंपनी का मार्केट कैप निकल के आ रहा है fifty three thousand one hundred twelve crore के पास में। अगर मैं कंपनी का पी रेशियो देखूं तो ये निकल के आ रहा है thirty nine point three four के पास में। अगर मैं पीबी रेशियो देखने जाऊं तो ये निकल के आ रहा है सेवन पॉइंट थ्री एट के पास में। अगर मैं इंडस्ट्री पी देखूं तो इंडस्ट्री पी निकल के आ रहा है अप्रॉक्स twenty five point nine nine के सामने। तो फ्रेंड, अगर हम कहें कि इंडस्ट्री पी और कंपनी का पी अप्रॉक्स सेम वैल्यू पे ट्रेड कर रहे हैं। अगर मैं कंपनी के ऊपर डेट की बात करूं तो कंपनी के ऊपर बिल्कुल भी डेट नहीं है, हम इसे डेट फ्री कंपनी कंसिडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर मैं रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करूं तो रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी के निकल के आ रहा है ट्वेंटी पॉइंट थ्री फाइव के पास में। अगर मैं अर्निंग पर शेयर देखूं तो ये निकल के आ रहा है अप्रॉक्स एटी एट पॉइंट नाइन nine के पास में। अगर मैं डिविडेंड यील्ड देखूं कंपनी की तो ये निकल के आ रही है ज़ीरो पॉइंट टू नाइन परसेंट के पास में। अगर मैं बुक वैल्यू देखूं तो बुक वैल्यू कंपनी के निकल के आ रही है फोर हंड्रेड सेवेंटी फोर के पास में। अगर मैं कंपनी का फेस वैल्यू देखूं तो ये निकल के आ रहा है वन के पास में। तो फ्रेंड, अब हम कंपनी का फाइनेंशियल देखेंगे। फाइनेंशियल में सबसे पहले कंपनी का रेवेन्यू देखते हैं, वो भी क्वार्टरली। तो फ्रेंड, अगर मैं प्रीवियस फाइव क्वार्टर का रेवेन्यू देखने जाऊं तो कंपनी के क्वार्टर रेवेन्यू में खास ग्रोथ हमको देखने के लिए नहीं मिल रही है। अगर मैं ईयरली रेवेन्यू देखूं तो ईयरली रेवेन्यू में हमको शानदार ग्रोथ देखने के लिए मिल जा रही है। तो फ्रेंड, अगर हम कंपनी का प्रॉफिट देखें क्वार्टरली तो क्वार्टरली प्रॉफिट भी अप एंड डाउन चल रहे हैं कंपनी को। अगर मैं प्रीवियस ईयर के जून के क्वार्टर को इस ईयर के जून के साथ कंपेयर करूं तो काफ़ी अच्छा हमको यहाँ पे प्रॉफिट देखने के लिए मिल रहा है। पिछली बार जो प्रॉफिट 262 करोड़ का था, इस बार वह बढ़ के हो चुका है 383 करोड़ का। यह हमारे लिए बेटर है। तो फ्रेंड, अगर मैं क्वार्टरली प्रॉफिट को कंपेयर करूं इस ईयर के मार्च के क्वार्टर के साथ इस ईयर के जून के क्वार्टर को, तो हमको अप्रॉक्स यहाँ पर भी प्रॉफिट देखने के लिए मिल रहा है। लगभग इस क्वार्टर में कंपनी को 100 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। तो फ्रेंड, ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। अगर मैं कंपनी का ईयरली प्रॉफिट देखूं तो इसमें शानदार ग्रोथ हमको देखने के लिए मिल रही है। अप्रॉक्स फाइव ईयर में कंपनी का प्रॉफिट थ्री एक्स हो चुका है, मीन्स कंपनी का प्रॉफिट फाइव ईयर में तीन गुना यहाँ से हो चुके हैं। तो फ्रेंड, अब आगे हम कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करेंगे। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने शेयर होल्डिंग पैटर्न लगा दिया है। हम यहाँ पे प्रीवियस फाइव क्वार्टर के शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं प्रमोटर की क्वांटिटी। अगर मैं प्रीवियस फाइव क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखूं तो अप्रॉक्स प्रमोटर की क्वांटिटी सेम बनी हुई है।
अगर मैं एफआई वालों की क्वांटिटी देखूं तो लगातार एफआई वाले इस शेयर में बाइंग कर रहे हैं, ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। अगर मैं डीआई की क्वांटिटी देखूं तो डीआई ने अब धीरे धीरे करके इस शेयर से अपनी क्वांटिटी को कम करना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन जो भी शेयर इन्होंने बेचे हैं वो एफआई ने बाई कर लिए हैं। तो फ्रेंड अगर मैं पब्लिक की क्वांटिटी देखूं तो पब्लिक की क्वांटिटी में भी यहाँ पे कमी आती नज़र आ रही है। तो फ्रेंड जो भी यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में चेंजेस दिख रहे हैं वो सिर्फ एफआई वालों ने किए हैं और डीआई वालों ने किए हैं, और पब्लिक की क्वांटिटी में हमको थोड़ा कमी आती हुई दिख रही है। जो भी डीआई ने शेयर बेचे हैं वो एफआई ने बाई कर लिए हैं। तो फ्रेंड शेयर होल्डिंग पैटर्न में यही हमको चेंजेस देखने के लिए मिल रहे हैं। अब हम करेंगे कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड मैंने आपके सामने pi industries का वीकली चार्ट लगा दिया है। अगर मैं स्टॉक की करंट प्राइस की बात करूं तो स्टॉक की प्राइस चल रही है 3450 के आसपास। तो फ्रेंड यहीं पे शेयर का सपोर्ट निकल के आ रहा है, तो मुझे लग रहा है कि इस बार शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देगा, क्योंकि जिस प्रकार की कैंडल की यहाँ पे फॉर्मेशन हो रही है लगातार यहाँ पे ह्यूज सेलिंग हमको देखने के लिए मिल रही है। तो मुझे लगता है कि शेयर जो हमारा फर्स्ट सपोर्ट है 3450 का, इसको तोड़ के नीचे आएगा। तो फ्रेंड अगर मैं नेक्स्ट सपोर्ट की बात करूँ तो नेक्स्ट सपोर्ट शेयर के निकल के आ रहा है 3260 के आसपास में, क्योंकि फ्रेंड आपको शेयर दिख रहा है लगातार एक पैनल चैनल में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर शेयर में बाइंग होती है, फिर यहाँ पर सेलिंग हो जाती है, शेयर फिर से ऊपर जाता है, फिर से यहाँ पर सेलिंग हमको देखने के लिए मिल जाती है, फिर यहाँ पे शेयर में बाइंग हो जाती है। तो इस प्रकार शेयर में यहाँ पर जो सेलिंग आ रही है तो इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी नीचे से मिल रहा है। तो फ्रेंड जो यहाँ पे इसका सपोर्ट निकल के आ रहा है अप्रॉक्स आ रहा है 3260 के आसपास। अगर मैं यहाँ से देखूँ तो यहाँ पे मैंने एक ग्रीन कलर की ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर रखी है, क्योंकि यहाँ पे शेयर के लिए ये भी सपोर्ट का काम करेगी। तो अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं, शेयर में पोजीशन बनाना चाहते हैं, तो आप थोड़ा वेट कीजिए। जब शेयर की प्राइस अप्रॉक्स 3300 के आसपास आए तो उस टाइम पे आप इसमें बाइंग करना स्टार्ट कीजिए फ्रेंड। तो फ्रेंड साथ में मैंने यहाँ पे 100 डेज़ और 200 डेज़ का मूविंग एवरेज भी लगा रखा है। जो भी अगर मैं देखने जाऊँ 100 डेज़ का मूविंग एवरेज शेयर के लिए सपोर्ट की तरह काम करता है। तो करंट टाइम पे जो 100 डेज़ का मूविंग एवरेज है ये निकल के आ रहा है 3115 के पास में। तो फ्रेंड कुछ टाइम के बाद भी ये मूविंग एवरेज अप्रॉक्स 3100 115 के आसपास पहुंच सकता है अगर शेयर में यहाँ से बाइंग होती है। तो फ्रेंड अगर मैं आपको बैक टेस्टिंग करा के दिखाऊं तो 100 डेज़ का मूविंग एवरेज शेयर के लिए मल्टीपल टाइम सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। जैसा कि आपको यहाँ पे क्लियर कट दिख रहा होगा कि शेयर में लगातार 100 डेज़ के मूविंग एवरेज से बाइंग होती जा रही है। तो फ्रेंड हम चले गए हैं अप्रॉक्स 2020 में, तो यहाँ पे भी आपको दिख ही रहा है कि 100 डेज़ के मूविंग एवरेज से शेयर में बाइंग आना स्टार्ट हो जा रहा है।
तो फ्रेंड अगर मैं और पास्ट में जाऊँ, अप्रॉक्स मैं चले गया हूँ 2018 के आसपास, तो यहाँ पे शेयर ने एक बार अपना 100 डेज़ का मूविंग एवरेज तोड़ा था, लेकिन जब इसके ऊपर क्लोजिंग दे दी तो शेयर में फिर हमको एक तरफा रैली देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड जब शेयर का प्राइस 100 डेज़ के मूविंग एवरेज को तोड़ता है तो 200 डेज़ का मूविंग एवरेज शेयर के लिए सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। ये हमको यहाँ पे देखने के लिए मिला। अप्रॉक्स से हम इसको भी यहीं पे मान सकते हैं। अगर मैं और पास्ट में जाऊँ फ्रेंड, अप्रॉक्स मैं चले गया हूँ 2017 के आसपास, तो यहाँ पे भी आपको दिख रहा है 100 डेज़ के मूविंग एवरेज पे शेयर ने सपोर्ट लिया और 2016 में भी हमको यही देखने के लिए मिल रहा है। तो मीन्स शेयर के लिए 100 डेज़ का मूविंग एवरेज बिल्कुल सपोर्ट की तरह काम करता है। अप्रॉक्स मैं 2013 में भी गया हूँ तो यहाँ पे भी हमको क्लियर कट दिख रहा है कि 100 डेज़ का मूविंग एवरेज शेयर के लिए सपोर्ट का काम करेगा। तो फ्रेंड इस बार भी ऐसा ही हो सकता है कि 100 डेज़ के मूविंग एवरेज पे जब प्राइस आए और शेयर में यहाँ से फिर से रैली हमको देखने के लिए मिल जाए। तो फ्रेंड अगर मैं साथ में आरएसआई इंडिकेटर देखूं तो आरएसआई इंडिकेटर जब भी शेयर के लिए अप्रॉक्स 30 और 40 के आसपास आता है तो उसके बाद शेयर में बाइंग आना स्टार्ट हो जाती है। तो फ्रेंड मैं आपको आरएसआई की बैक टेस्टिंग करा के दिखाता हूँ। तो अभी हमारे करंट टाइम पर आरएसआई चल रही है 46 के पास में। जब भी आरएसआई इंडिकेटर देखिए फ्रेंड, अप्रॉक्स जब 40 के आसपास आता है या 40 से नीचे आता है तो उसके बाद शेयर में बाइंग हो जाती है। तो फ्रेंड मेरे अकॉर्डिंग शेयर में यहाँ से हंड्रेड रुपीज़ का करेक्शन और हो सकता है, तो उसके बाद चाहे तो आप शेयर में पोजीशन बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप कहीं ऊपर वाली बाइंग प्राइस में फंसे हो फ्रेंड तो हंड्रेड रुपीज़ का करेक्शन का वेट कीजिए, तब इस शेयर में एवरेजिंग करना स्टार्ट कीजिए। क्योंकि फ्रेंड जब भी ये शेयर में तेजी होती है तो उसके बाद ये डब्लू पैटर्न की फॉर्मेशन कर रहा है, तो हमारे अकॉर्डिंग इस प्रकार से डब्लू पैटर्न बना के फिर से शेयर में हमको यहाँ से तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। तो फ्रेंड अगर मैं आरएसआई की और बैक टेस्टिंग करा के दिखाऊँ आपको पास्ट में, तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे शेयर में जब भी आरएसआई अप्रॉक्स थर्टी के आसपास आ रही है तो शेयर में बाइंग आ जा रही है। फ्रेंड यहाँ पे हमने अप्रॉक्स 2020 तक चले गए हैं, ये मैंने आपके सामने वीकली चार्ट लगाया है। अगर मैं और पीछे जाऊँ अप्रॉक्स 2019 में भी, तो जब भी आरएसआई 30 और 40 के आसपास आती है तो शेयर में बाइंग आना स्टार्ट हो जाता है। तो फ्रेंड अब हम इसकी एनालिसिस करेंगे डेली चार्ट पे। तो फ्रेंड मैंने आपके सामने pi industries का डेली का चार्ट लगा दिया है। अगर मैं डेली चार्ट पे देखूं, शेयर अपने सपोर्ट से अपने रेजिस्टेंस पे पहुंचता है, उसके बाद शेयर में हमको यहां से ह्यूज सेलिंग देखने के लिए मिल जा रही है। तो फ्रेंड अगर मैं यहाँ पे देखूं, शेयर अपने 100 डेज़ के मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहा है और 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के पास ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड अगर मैं शेयर के लिए यहाँ पे सपोर्ट की बात करूँ तो सपोर्ट वही निकल के आ रहा है फ्रेंड 3260 के आसपास। तो फ्रेंड अगर आपको शेयर में पोजीशन बनानी है तो अप्रॉक्स आप 3260 के आसपास के प्राइस के पास शेयर में पोजीशन बनाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है शेयर के लिए पहले चैनल का सपोर्ट भी है, साथ में आपको दिख ही रहा होगा कि हमने यहाँ पे ग्रीन कलर की लाइन ड्रॉ कर रखी है, इसका सपोर्ट भी निकल के आ रहा है, जो कि पास्ट में शेयर के लिए मल्टीपल टाइम सपोर्ट का काम कर चुकी है।
तो फ्रेंड यहाँ से शेयर में पिछली बार भी बाइंग आई थी, तो मुझे लगता है कि शेयर में इस बार भी यहीं से बाइंग आ सकती है। तो फ्रेंड अगर आप करंट प्राइस में भी शेयर में बाइंग करना चाहते हैं तो आप अपनी क्वांटिटी का यहाँ पे सिर्फ टेन परसेंट बाई करके चलिए, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ पर शेयर में फिर से सेलिंग आ सकती है। अगर फ्रेंड शेयर के प्राइस में करेक्शन होगा तो आप इसे नीचे वाली प्राइस पे एवरेजिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर मैं शेयर के लिए आरएसआई इंडिकेटर देखूं तो आरएसआई अभी चल रही है शेयर के लिए थर्टी के आसपास। तो फ्रेंड अगर हम पास्ट में चेक करें तो इस शेयर के लिए जो आरएसआई है अप्रॉक्स ट्वेंटी तक पहुंच जाती है, उसके बाद शेयर में रिवर्सल हमको देखने के लिए मिल रहा है। तो फ्रेंड मेरे अकॉर्डिंग इस शेयर में पचास से हंड्रेड रुपीज़ का करेक्शन और हो सकता है, उसके बाद शेयर में रिवर्सल देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाना चाहते हैं तो अप्रॉक्स आप इस जोन में शेयर को बाई करिए, क्योंकि यहाँ से मुझे लगता है कि शेयर में रिवर्सल जरूर देखा जाएगा। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाते हैं, अगर मैं आपकी बाइंग प्राइस अप्रॉक्स चौंतीस सौ के आसपास भी ले लेता हूँ, उसके बाद शेयर में जो आपका फर्स्ट Target रहेगा तो फर्स्ट Target में अप्रॉक्स आपको सेवन परसेंट के आसपास प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और आपका Target रहेगा three thousand six hundred thirty के आसपास। तो फ्रेंड अगर मैं आपके लिए सेकंड Target की बात करूं तो सेकंड Target में शेयर में अप्रॉक्स आपको यहां पे थर्टीन परसेंट का प्रॉफिट मिल जाएगा और आपका जो Target रहेगा थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास रहेगा। अगर मैं आपको थर्ड Target बताऊं, थर्ड Target में अप्रॉक्स आपको एटीन परसेंट का प्रॉफिट मिल जाएगा और आपका Target रहेगा फोर थाउजेंड के आसपास। फ्रेंड आपने जब प्रॉफिट देखा तो प्रॉफिट में आपको पता है कि शेयर को क्वार्टरली बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ था। अगर शेयर ने इस बार इस रेजिस्टेंस को तोड़ दिया तो शेयर में यहाँ से फ्रेश रैली देखने के लिए मिल सकती है। अगर शेयर में फ्रेश रैली देखने के लिए मिलती है और शेयर इस बार अपने इस पैनल चैनल को छूता है तो अप्रॉक्स यहाँ पे आपको 25 परसेंट का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा और शेयर के लिए जो Target रहेगा वो रहेगा 4200 के आसपास। तो फ्रेंड अगर आप इस प्रकार से शेयर में पोजीशन बनाओगे तो आपको डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। तो फ्रेंड अगर आप शेयर में पोजीशन बनाना चाहते हो तो एक बार खुद की रिसर्च करिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी कंसीडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही कमेंट करके कमेंट सेक्शन में यह भी बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस शेयर के ऊपर चाहिए।